मुझे एक स्टॉप में वीकनेस दिख रही है और वो है सिपला 912-913 का अभी भाव चल रहा है मेरे को लग रहा है सिपला के अंदर यहां से गिरावाट आएगी और एक अच्छा फॉल 15-20 रुपे का सिपला के अंदर देखने को मिल सकता है 921 रुपे का स्टॉप लगा कि सि मिलना चीह है जिसके अंदर 900 रुपे से लेखे 890 रुपे तक के टाफ्य हैं चीप इसका को सिक्षा नी警 नहीं किया, बट जब अमारी पुरानी पारी थी अनिल जी, वहां पर मैंने इस टॉक को रेकमेंड भी किया, और ये मल्टी बैगर भी था, काफी नीचे के लेबल पर रेकमेंड किया और बहुत उपर तक गया था, और अब ये पिछले, देखे, कमर्शिल वेहिकल्स और पैस सबस्टाइब कोई स्टॉक आजाता है, साड़े साथ सो तक के लेबल तक, तो मुझे लगता है कि अच्छा लिबल है जहां पर एंट्री करने चेर, उसका 200 डेमा भी एक्जाटी साथ सो के लगवग है, तो वहां पर अच्छा सपोर्ट और वहां से धिरे-धिरे ये बाउं सब्सक्राइब करते हैं, और सबसे बढ़िया बात है, बहुत पुरानी कंपनी है, 1946 की साथ इंडिया बेस्ट कंपनी है, पहले ये लोग बाइक्स की रिटेलिंग में थे, फिर उसके बाद इस सेक्टर में है, और धीरे-धीरे बहुत अच्छी ग्रोथ की है, और अच्छी केपैसेटिस बिल्ड के और October 21 में, मतलब 2021 वाले October में, इन्होंने छोटी कंपनी है दो, बट एक स्ट्राटेजिक था इनके लिए, ट्रेक्टर के पार्ट्स के लिए, और कैफो मा ऑटो पार्ट्स बोलके कंपनी है, उसको इन्होंने टेक ओवर भी किया, तो इनार्गानिक में, बहुत अच्छा रिजल्ट दिया, और September 2020 में, अगर 6 करोड का पैट था, तो इस September 2021 में, 28 करोड का पैट था, और PTM basis पे कंपनी ने हाइस्ट एवर प्रॉफिट्स कमाया है, जो कि around 100 करोड रुपिया है, तो ये बहुत बड़ा इंप्रेसिव पॉइंट है, क्योंकि दिखी मुझे, इसमें डिया, इसका भरोसा गज़ा भी है, सारे बड़े डिया, इसमें इंवेस्टेट है, जैसे कि कल में ने एक स्टॉक बढ़ा था, टेक्नो एलेक्ट्रिक, वहां पे भी डिया, इसका इतना बड़ा होल्डिंग था, तो उससे कॉंपिटेंस आता है, व मुझे लगता कि ऐसे, मतलब रिजाइट्स और ऐसे बैत्रिन कंपनी, क्वालिटी कंपनी, पुरानी कंपनी, और अच्छी कासी, और सारे ये पार्ट्स में है, और अच्छी के अलावा ये लोग थोड़े बहुत अग्रिकल्चरल कंपोनेंट्स और फाइवे कंपोनेंट् तो मेरे इसाब से स्टॉक को इन लेवल्स में लेना चाहिए और आट्षो परचास आट्षो सत्वर के टांगेट्स के अच्छी के अच्छी काईच्छी